हेलो किड्स, आज हम डेवलपमेंटल बायोलॉजी में रीजनरेशन की बात करेंगे, जिसको हिंदी में पुनर्जनन भी कहा जाता है। रीजनरेशन का मतलब क्या होता है? रीजनरेशन का मतलब होता है कि जब कोई पार्ट ऑर्गेनिज्म से अलग हो जाता है, कि आ, कोई पार्ट है वो कट गया है या अलग हो गया है, तो उसको वापस रिप्लेस किया जाता है। तो the replacement of lost parts of organism को हम क्या बोलते हैं? रीजनरेशन। ये replacement of lost parts of organism को हम बोलते हैं क्या? रीजनरेशन। रिचर्ड एल ग्रॉस ने इसको एक अलग ही तरीके से डिस्क्राइब किया है। ठीक है, रिचर्ड एल ग्रॉस ने बड़ी ही अच्छी बात की कि अगर रीजनरेशन नहीं होगा, पुनर्जनन अगर नहीं होगा तो लाइफ नहीं होगी, क्योंकि अगर कोई पार्ट अगर हमारे शरीर से अलग हो जाएगा तो उसकी कमी हमें रहेगी, हम पूरी तरीके से कार्य नहीं कर पाएँगे। ठीक है, तो अगर रीजनरेशन नहीं होगा तो there would be no life, और अगर हर चीज रीजनरेट होती रही तो डेथ नहीं होगी। तो ऑर्गेनिज्म जो है वो एग्जिस्ट करता है इन दोनों के बीच में। ठीक है, तो रिचर्ड एल ग्रॉस के हिसाब से क्या है कि if there is no regeneration there would be no life, कि रीजनरेशन भी जरूरी है। और अगर हर चीज रीजनरेट होती रही, इफ एवरीथिंग इज रीजनरेटेड, वापस से आती रही, तो there would be no death, कोई डेथ ही नहीं होगी। और ऑल ऑर्गेनिज्म जो है वो एग्जिस्ट करते इन दो एक्सट्रीम्स के बीच में। ये रिचर्ड एल ग्रॉस ने हमें बताया। लॉज ऑफ रीजनरेशन की अगर अपन बात करें तो मेनली दो पॉइंट्स होते हैं कि रीजनरेशन की जो कैपेसिटी है, पुनर्जनन की जो कैपेसिटी है वो सिंपल ऑर्गेनिजम्स में ज़्यादा होती है या ग्रेटर होती है। The capacity of regeneration is greater in simple animals. और जैसे जैसे कॉम्प्लेक्स फॉर्म आते हैं, कि सिंपल फॉर्म से कॉम्प्लेक्स फॉर्म की तरफ हम जाते हैं एनिमल किंगडम में, तो ये कैपेसिटी जो होती है वो डिमिनिश होती जाती है। तो पहला पॉइंट क्या कह रहा है कि capacity for regeneration is greater in simple animals. जो सिंपल या लोअर एनिमल्स हैं उनमें रीजनरेशन की कैपेसिटी ज़्यादा है, लेकिन जैसे जैसे हम कॉम्प्लेक्स फॉर्म की तरफ जाते हैं एनिमल किंगडम में, ये जो कैपेसिटी होती है वो डिमिनिश होती जाती है। ठीक है, इसके अलावा एक तो ये सिंपल ऑर्गेनिज्म सिंपल से कॉम्प्लेक्स वाली बात हो गई, ठीक है, कि जो कैपेसिटी ऑफ रीजनरेशन जो है वो सिंपल ऑर्गेनिज्म में ज़्यादा है, ग्रेटर है, और जब कॉम्प्लेक्स फॉर्म की तरफ जाते हैं तो ये डिमिनिश होती जा रही है। फिर दूसरा पॉइंट क्या कह रहा है कि एबिलिटी फॉर रीजनरेशन में भी greater in early stages of development, कि जो अर्ली स्टेजेस ऑफ डेवलपमेंट है, जो डेवलपमेंट की अगर अपन बात करें तो अर्ली स्टेज ऑफ डेवलपमेंट में जो रीजनरेशन की एबिलिटी है वो ज़्यादा होगी as compare comparable to the later stages. तो the ability of regeneration में be greater in early stages of development, ये सेकंड पॉइंट है।
अब अपन अगर बात करें कि एग्जाम्पल्स रीजनरेशन के Invertebrates में, तो हम ये देखते हैं कि ability for regeneration is higher in protozoa, क्योंकि प्रोटोजोआ अपन क्या बोला कि रीजनरेशन जो है वो ग्रेटर है सिंपल एनिमल्स में, और प्रोटोजोआ भी क्या है, सिंपल ऑर्गेनिज्म है। तो ability for regeneration is higher in protozoa. अगर एक अमीबा को आप काट देते दो पार्ट्स में या दो से ज़्यादा पार्ट्स में, तो हर न्यूक्लिएटेड पीस जो होगा वो ग्रो करेगा इनटू अ कंप्लीट अमीबा में, ठीक है। तो, अ, if an amoeba is cut into two और मोर पीसेस, तो every enucleated piece grows into a complete amoeba. वैसे ही अगर अपन हाइड्रा में देखें, यहाँ पर हाइड्रा, ठीक है, और ये रिमार्केबल है इन सिलेंट्रेट्स। प्रोटोजोआ की बात हो गई, फिर सिलेंट्रेट्स की बात करें। अगर हाइड्रा को कट कर दिया जाता है दो पीसेस में, जैसा कि आपको यहाँ दिख रहा है, हाइड्रा जो है उसको कट कर दिया जाता है इनटू टू पीसेस, जो एंटीरियर पीस होगा वो डेवलप क्या करेगा, ये वाला एंटीरियर पीस जो होगा वो डेवलप करेगा बेसल डिस्क, ठीक है, जहाँ पर कट हुआ है। और जो पोस्टीरियर पीस होगा वो डेवलप क्या करेगा, ये वाला पोस्टीरियर पीस वो क्या डेवलप कर देगा, माउथ और टेंटिकल्स। माउथ और टेंटिकल्स यहाँ पर आपको दिख रही है, टेंटिकल्स दिख रहे हैं आपको एट the cut and, ठीक है। And even if a hydra is cut into hundred pieces, each piece, each जो पीस होता है वो reconstitute into a whole miniature hydra. अगर अपन प्लेटीहेलमिन्थीस की बात करें, आप ये प्लेनेरिया में बहुत अच्छे से देख सकते हो, यहाँ पर एग्जांपल आपको दिया हुआ है प्लेनेरिया का कि प्लेटीहेलमिन्थीस में the process of regeneration is exceedingly higher in planarians, ठीक है। Any small piece of planarian worm develop into a whole animal, जैसे कि हाइड्रा में आपको देखा जा सकता है, यहाँ पर दो पीस में कट कर दिया और यहाँ पर आपको दो मिनिएचर आपको, आ, प्लेनेरिया दिख रहे हैं, ठीक है। एनिलिडा की बात करें तो एनिलिडा में रीजनरेशन जो होता है वो एग्जिबिट होता है बाय पॉलीकीट्स और ओलिगोकीट्स। आपने क्लासेस पढ़ी होंगी एनिलिडा की, जो पॉलीकीट्स, ओलिगोकीट्स, ठीक है। तो अगर कोई वार्म को हम कट करते हैं दो पीसेस में, एनिलिड की बात कर रहे हैं, if the worm is cut into two pieces, anterior piece जो होगा वो डेवलप्स अ पोस्टीरियर रीजन और पोस्टीरियर पीस जो होगा वो जनरेट करेगा क्या, हेड रीजन, ठीक है। इसीलिए क्या होंगे, दो इंडिविजुअल्स जो होंगे वो प्रोड्यूस होंगे। और एनिलिडा में, आ, कीटोप्टेरस बहुत अच्छा एग्जाम्पल है कि रीजनरेशन जो है वो पाया जाता है, regeneration somewhat higher in Chaetopterus, ठीक है। Complete individual can be regenerated from any one of the anterior 14 segments.
अगर अपन आर्थ्रोपोडा की बात करें तो आर्थ्रोपोडा में जो रीजनरेशन है वो रिस्ट्रिक्टेड है to the replacement of last appendages. Mollusca में eye stalk, parts of the head, foot, arms, ये जो होते हैं वो रीजनरेट हो सकते हैं, कैन बी रीजनरेटेड। और यहाँ पर आप देख सकते हैं इकाइनोडर्मेटा का example, among echinoderm the broken arms can be regenerated. यहाँ पे आप देख सकते हैं ब्रोकन आर्म जो है वो रीजनरेट हो सकती है, ठीक है। और एक्सट्रीम केसेस में part of disc can also be, part of the disc can also be regenerated. Next slide लेते हैं अपन। अपन ने Invertebrates की बात की, ठीक है। अब which organism can regenerate, इसमें अपन ने Invertebrates को अपन ने डिटेल में देखा कि अमीबा की बात की, अपन ने हाइड्रा की बात की, अपन ने प्लेनेरिया की बात।